Hello guys, welcome to my channel. My name is Ruchi Pundora. So हम एसक्यूएल की सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे डिलीट फ्रॉम और यहाँ लिखेंगे टेबल का नेम स्टूडेंट और लास्ट में लगा देंगे सेमी कॉलन। सो बस हमें इतना ही लिखना है, डिलीट फ्रॉम स्टूडेंट। इससे क्या होगा, जितने भी रिकॉर्ड्स प्रेजेंट होंगे हमारे टेबल में सब डिलीट हो जाएंगे। तो इसको रन करके देखते हैं। सो, देखो यहाँ पे हमें एक एरर आ गया है। एरर क्या है? You are using safe update mode and you try to update a table without a where clause. So basically अभी हमारा जो mysql है वो safe update मोड पे चल रहा है, जो हमें सारे रिकॉर्ड्स डिलीट करने नहीं दे रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे इस सेटिंग को। तो यहाँ पे आप देखना, एडिट पे जाना, ठीक है, लास्ट में प्रेफरेंसेस होगा, उसको ओपन करना। अब लेफ्ट में यहाँ पे एसक्यूएल एडिटर है, उस पर क्लिक करना, ठीक है, देन स्क्रॉल करना। यहाँ पे लिखा हुआ है safe updates, reject update and delete with no restrictions. तो इसको हम अनचेक कर देंगे और यहाँ पे ओके कर देंगे, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे mysql workbench को क्लोज किया है, देन अगेन ओपन किया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपने डीबी से कनेक्ट कर लेते हैं। तो हम रन कर देंगे यूज़ पर्सन कमांड को। तो यहाँ पे हमारा डेटाबेस सिलेक्ट हो गया है, ठीक है। अब हम जो क्वेरी चला रहे थे डिलीट फ्रॉम स्टूडेंट, उसको दोबारा चलाएंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी स्टेटमेंट रन हो गई है, ठीक है। अब चेक करते हैं हमारे टेबल में से सारा डेटा एम्प्टी हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट कमांड चलाएंगे, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब एक भी रिकॉर्ड हमारा नहीं है। तो इट मीन्स जितने भी रिकॉर्ड्स थे सारे डिलीट हो गए हैं, ठीक है। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको सबको समझ आ गया होगा। Thanks for watching.